इस विजियो में मजमून पेटरियोटरिजम को पढ़ा जाएगा पेटरियोटरिजम यानि हुब्ब रवतनी, या वतन से महबद, तो चलिए मिलकर पढ़ना शू पर उसे समझने की कोशिश क्र आप ही मेरे साथ साथ पढ़ने की कोशि़ा किजिए Patriotism means love for the motherland or devotion to one's country Patriotism यानि हुबल वतनी से मुराद है मादरे वतन से महबत या अपने मुल्क से अकीदत या लगाओ A Patriot A Patriot loves his country and is willing to sacrifice when the need arises एक महबे वतन शाख्स अपने मुल्क से मुहबत रखता है और वक्त पढ़ने पर वो कुर्बानी देने को तयार रहता है The word Patriot comes from the Latin word Patriota which means countryman लव्स Patriot लातीनी जबान के लव्स Patriota से निकला है जिसका मतलब होता है किसी मुल्क का बाशिंदा It is considered a commendable quality इसे काबल सिताइश खूबी माना जाता है यानि हुब अलवतनी की जो यह खूबी है इसे बहुत अच्छा जाना जाता है Patriotism gives people the strength and courage to safeguard the interest of the country and nation यानि जजबाय हुबलवतनी लोगों को ताकत देता है उन्हें हिम्मत दिलाता है कि वो अपने मुल्क और काम के मफाद का दिफा करें इसकी हिफाज़त करें For a Patriot, the Sovereignty, Integrity and Honor of the country are of Supreme Values यानि एक मुहिबे वतन के लिए यानि वतन से मुहबत रखने वाले एक शक्स के लिए अपने वतन की खुदमुक्तारी, सालमियत, इज़त वगार जो है वो आला तरीन गद्रें होती है On which no compromise can be made जिन पर वो कभी समझोता नहीं करता Patriot surrender sacrifice for the preservation and protection of these values मुहिबे वतन लोग इन गद्रों को बचाने के लिए और इनकी हफाज़त के लिए इनको काइम रखने के लिए कुर्बानी पेश करते हैं Qayda Azim Muhammad Ali Jinnah was a nation builder and a great patriot Qayda Azim Muhammad Ali Jinnah एक अजीम कौमी मेमार थे यानि उन्होंने कौम को बनाया और वो मुहिबे वतन थे He wanted to protect the values, culture and traditions of the Muslims of the subcontinent वो बरे सघीर के मुसल्मानों की कदरों, सिकाफत और रसूमात को तहफुस देना चाहते थे उन्हें महफूस रखना चाहते थे He gave the Muslims a sense of identity by securing a separate homeland for them उन्होंने एक अलग मुल्क हासल करके मुसल्मानों को एक पहचान दी He said, उन्होंने कहा We must develop a sense of patriotism which galvanizes us all into one united and strong nation यानि हमें हुबलवतनी के ऐसे जजबे को फरोग देना चाहिए जो के हम सब को एक मुत्तहिद और मजबूत कौम के तौर पर मुत्तरहरिक कर दे यानि हमें मिल जुलकर एक अजीम कौम बनने का जो जजबा है वो हमें उभारे The spirit of patriotism makes us stay alert in case of foreign invasion यानि हुबलवतनी का जजबा हमें किसी भी बैरूनी हमले के वक चुकरना रखता है हमें होशार रखता है In the history of Pakistan, there are many instances when people lay down their lives for the defense of the country Pakistan की तारीख में कई एक ऐसे वाकियात हैं कि जहां लोगों ने अपने मुल्क के दिफा की खातिर जाने कुर्बान की In the wars of 1965, 1971 and the Kargil War 1965, 1971 की जंगों में और Kargil की जंग में Many brave soldiers gave their lives in an attempt to protect the homeland Bहुत से बहादूर सिपाहियों ने अपने वतन की हिफाज़त की कोशिश में अपनी जानों का नजराना पेश किया Captain Muhammad Sarwar, Major Tufail Muhammad, Major Aziz Bhatti, Pilot Officer Rashid Minhas, Major Muhammad Akram, Major Shabbir Sharif, Suwar Muhammad Hussain, Lance Naik, Muhammad Mahfuz, Captain Colonel Shaykh Khan and Havaldar Lalakjan all embraced martyrdom while fighting bravely for their motherland तो यहाँ शोहदा के नामों के तज़करे के साथ यह बताया जा रहा है कि इन तमाम ने शहादत को गले लगाया अपने मादरे वतन की खातर दुलेरी से लड़ते हुए All of them were awarded Nishan-e-Hether इन सभी को निशान-e-Hether से नावाजा गया The highest military award given to great patriots who lay down their lives for the country जो के सबसे आला तरीन फौजी एजाज है जो के उन महब्बे वतनों को पेश किया जाता है जो अपने मुल्क के खातर अपनी जानों का नजराना पेश करते हैं Patriotism therefore is not just a feeling लहाजा हुबलवतनी महज एक एहसास नहीं है It is a life spirit that continuously inspires and guides a nation ये एक जीता जागता जजबा है जो मुसलसल एक कौम को मुतहरक रखता है और उनकी रहनमाई करता है मुतहरक रहने से मुराद है हर वकत यानि के तयार रहना कौर्बानी के लिए और दूसरे मामलात में भी अपने मुल्क की खातर बाعمल रहना आगे पढ़ते हैं इस डबली स्कॉट के अलफाज में एक शख्स जो के हुबल्वत्नी के जजबे से आरी हो उसमें ये जो जजबा है मौजूद ना हो तो वो बिलकुल ऐसा ही है जैसे के एक ऐसा शख्स जो के ब्रीज्ट देर दे मैं विच सोल सो डेड जो के सांस तो लेता हो लेकिन उसका उसकी रूह मर चुकी हो जिसने खुद से कभी ये ना कहा हो ये तो मेरा अपना है मेरी अबाई सर्जमीन ये मजबून यहां मकमल हुआ इससे मतलब सवाल जवाब को अगली वीडियो में मकमल करेंगे आप इस वीडियो को रीप्ले कीजिए और इसके साथ-साथ पढ़ने समझने की कोशिश जारी रखे